Hello everyone, Aarti kitchen studio में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बहुत ही बढ़िया सी सब्ज़ी बनाएँगे पनीर की, जिसे paneer Changezi कहते हैं, जिसे देखते ही सबके मुँह में पानी आ जाए, इसी तरीके से बनेगी ये सब्ज़ी और बहुत ही खाने में एकदम टेस्टी बनेगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमने पनीर ले लिया है और इसे हमने पानी में रख दिया है फ्रिज से निकाल के। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो हमने इसे बड़े-बड़े पीस में कट करा है, इसके छोटे पीस नहीं कट करना है, हमें बड़े-बड़े ही पीस में कट करना है। तो हमें यहाँ सारे पीसों को इस तरीके से कट कर लेना है और इसे अब हम एक बाउल में रख देंगे। और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ हमने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। उसके बाद इसमें हम जीरा पाउडर, नमक, थोड़ा सा दही, एक चम्मच करीब मैंने इसमें दही डाल दिया है और एक चम्मच करीब इसमें अब बेसन डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें मसाला डाल देंगे। और अब हम इसे पनीर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हाथों से ही अच्छे से मिला लेंगे। हमें सारे पनीर के पीसों को अच्छे से मिला लेना है ऊपर नीचे करके। तो इसे मिलाने के बाद अब हम इसे साइड में रख देंगे और गैस पे अब हम कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई में हमने अब ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल को अब हम गर्म कर लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा मैं सॉल्ट छिड़क दूंगी। इससे क्या होता है ना, हमारे पनीर चिपकेंगे नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो अब जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें अब पनीर के पीस डाल देंगे। तो इस तरीके से हमने इसमें अब पनीर के पूरे पीस डाल दिए हैं एक साथ। और अब हम इन्हें अच्छे से एक साइड से पहले फ्राई होने देंगे। जब तक ये नीचे से ना फ्राई हो जाए तब तक हमें इसे पलटना नहीं है। अब जब ये नीचे से थोड़े से फ्राई हो जाएंगे ना तो हम इसे धीरे से पलट लेना है हमें। तो हमें इसे आराम से निकालना है, नहीं तो ये टूट जाएंगे।
तो बस इसे अब हम सभी को पलटा लेंगे और दूसरे साइड से भी हमें इसी तरीके से अच्छे से फ्राई होने देना है। तो देखिए इसे हमने उलट पुलट करके अच्छे से सेक लिया है और इनका कलर भी अब अच्छे से आ गया है। और अब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए कितने अच्छे से ये फ्राई हुए हैं। बस ऐसे ही हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो इसमें हमने जो बेसन डाला था ना, उसके वजह से ये बहुत अच्छा कलर आ गया है इसमें। और ये देखिए चिपके भी नहीं है नीचे, बिल्कुल टूटे नहीं हैं, बहुत अच्छे से बने हैं हमारे ये पनीर। तो अब यहाँ हमने सभी को निकाल लिया है। और अब यहाँ मैंने इसी कढ़ाई में जो ऑयल ज़्यादा था ना, उसे निकाल के रख दिया है और इसमें अब मैंने एक चम्मच करीब घी डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें ना मैं बटर डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें बटर ही डाल सकते हैं, घी ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल है, मैंने डाल दिया था। तो यहाँ मैंने लौंग, काली मिर्च, एक छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी है और तेज़ पत्ती की दो छोटी पत्तियाँ हैं और मैंने काली मिर्च तीन चार करीब ले ली है और दो लौंग ले ली है। तो यहाँ मैंने अब तेज़ पत्ती डाल दी है, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और एक दालचीनी डाल दी है। तो इसे अब हम थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। तो इन्हें हम खड़े मसालों को थोड़ा सा भून लेना है जब तक कि इसकी अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। आधी चम्मच करीब इसमें मैंने जीरा डाल दिया है। तो अब ये अच्छे से हो चुके हैं। और यहाँ मैंने ना प्याज है जिसे मैंने चॉपर में कट कर लिया है बारीक बारीक, तो इसे अब हम डाल देंगे। और यहाँ मैंने सिर्फ प्याज का ही उपयोग किया है, आप लहसुन डालना चाहें तो डाल सकते हैं लहसुन का पेस्ट, मैंने इसमें नहीं डाला है, सिर्फ प्याज से ही फ्राई किया है।
तो कुछ लोग तो इसमें प्याज भी नहीं डालते हैं, बस खड़े मसाले और गरम मसाले डालकर ही बनाते हैं। तो प्याज को यहाँ हमें अच्छे से फ्राई होने देना है, इसे कच्चा नहीं रखना है जब तक कि ये अच्छे से ना भुन जाए, इनका कलर चेंज ना हो जाए। तो इसमें प्याज अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ हमने प्याज को अच्छे से भून लिया है, बहुत ही अच्छे से हो चुके हैं ये। तो इसमें अब हम मसाले डाल देंगे और मसालों में मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाल दिया है। एक से डेढ़ चम्मच करीब मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है। उसके बाद इसमें आधी चम्मच करीब हल्दी पाउडर डाल दी है। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाली है आधी चम्मच करीब। और थोड़ी सी मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, इससे कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। तो एक चम्मच करीब मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। उसके बाद इसमें मैं कसूरी मेथी डाल दूँगी, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो अब यहाँ हमने दो टमाटर को चॉपर में कट कर लिया है, इसे अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है और अब इसे हम डाल देंगे। तो टमाटर ज़रूर इसमें डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो paneer Changezi थोड़ी सी चटपटी ही सब्ज़ी बनती है, इसमें थोड़ा सा खट्टा, थोड़ा सा मिर्च इस टाइप का बहुत ही अच्छा लगता है और खड़े मसालों का भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे अब हम थोड़ी देर भून लेंगे और अब ऊपर से हम सॉल्ट डाल देंगे इसमें। साल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। तो यहाँ मैंने आधी चम्मच करीब सॉल्ट डाल दिया है। अब साल्ट के साथ थोड़े से टमाटर जल्दी पक जाएँगे। तो अब हमने टमाटर को थोड़ी देर भून लिया है और अब ये गल चुके हैं। अब यहाँ हम थोड़ा सा दही डालेंगे। तो दही ज़्यादा खट्टा नहीं रहना चाहिए क्योंकि हमने यहाँ टमाटर डाले हैं। तो यहाँ मैंने एक चम्मच करीब दही डाल दिया है और दही डालने के बाद इसे हम अच्छे से चम्मच चला लेंगे ताकि हमारा दही फटे ना और मसालों में अच्छे से मिल जाए। तो देखिए मसालों में बहुत ही अच्छे से मिल चुका है दही और मसाले भी अच्छे से भून के तैयार हो चुके हैं। अब थोड़ी देर इसे भी भून लेंगे। उसके बाद इसमें मैं फ्रेश मलाई डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक चम्मच करीब ताज़ी मलाई डाल दी है इसमें और इसे भी अब हम मसालों में अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ अब मसाले थोड़ी देर भुनने के बाद बहुत अच्छे से हो चुके हैं और अब ये अच्छा हो चुका है मसाला हमारा तैयार। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे।
तो आपको जैसी सब्ज़ी बनाना है उसी हिसाब से पानी डालें। तो अभी ये पकेगी तो मैंने यहाँ एक कटोरी करीब पानी डाल दिया है और इसे अब हम ढक कर के पकने देंगे। तो जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाती हमें इसे पकने देना है। तो देखिए अब इसमें उबाल आ चुकी है और ये अब अच्छे से मसाला हमारा पक चुका है। तो अब यहाँ हम थोड़ा सा मसाला डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और थोड़ी देर इसे हम लो फ्लेम में इसी तरीके से रख देंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से मिल जाए। और अब ये बनके तैयार हो चुकी है। तो अब हम यहाँ प्लेटिंग कर लेंगे। तो paneer Changezi ना बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है और कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार होता है। हमारे घर के ही कुछ सामानों से तैयार हो जाता है, जिस सभी के घर में रहते हैं ये मसाले। तो बनने में ना इतनी टेस्टी बनती है सब्ज़ी, इस तरीके से ज़रूर बनाएं। इसे चपाती, पराठे या राइस के साथ भी खा सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से बनके तैयार होने वाली ये paneer Changezi की सब्ज़ी है। तो देखिए सब्ज़ी को देखकर आ रहा है ना मुंह में पानी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।